Hello friends, I am Nisha Garg और मैं बोल रही हूँ मेरे channel way to big opportunity से। और अब हम napoleon bonaparte के आगे के पार्ट को पढ़ते हैं। मैं व्यवधान के लिए क्षमा चाहती हूँ कि मेरे मित्रों पिछले वीडियो में मैं इसको कंप्लीट नहीं कर पाई, लेकिन इस वीडियो में मैं इसको पूर्ण रूप से कंप्लीट करने की पूरी कोशिश करूँगी। राष्ट्रों का युद्ध, फ्रांस मतलब राष्ट्रों का युद्ध हुआ, उसके साथ कई राष्ट्रों ने मिलकर napoleon bonaparte को अब समाप्त करने की ठान ली थी। वो चाहते थे कि napoleon bonaparte का यूरोप से जो शासन है वो समाप्त हो जाए और ये भय और आतंक की जो स्थिति निरंतर बनी हुई है इससे छुटकारा पाया जाए। तो नेपोलियन से छुटकारा पाने के लिए प्रशा, ऑस्ट्रिया और रूस, स्वीडन और इंग्लैंड ने मिलकर नेपोलियन के विरुद्ध एक गुट का निर्माण किया, जो चौथा गुट था। नेपोलियन का सामना सबसे पहले ऑस्ट्रिया से हुआ और उसने 1813 में ड्रेसडन के युद्ध में ऑस्ट्रिया को पराजित किया। और उसने ड्रेसडन के युद्ध में ऑस्ट्रिया को पराजित करके ये जो ड्रेसडन की जो विजय थी उसकी अंतिम विजय थी। इसके बाद जितने भी उसने युद्ध लड़े या जितने भी युद्ध हुए उसके, वो उसमें हार गया। ये इसकी अंतिम विजय थी। फिर क्या हुआ कि 18-19 अक्टूबर 1813 को एल्ब नदी के किनारे एक लेपिजिंग के युद्ध में नेपोलियन की भारी पराजय हुई। इन सब राष्ट्रों का ये जो युद्ध था लेपिजिंग का युद्ध, इसे सब राष्ट्रों का युद्ध कहा जाता है, क्योंकि इसमें ये जो सभी राष्ट्र हैं जैसे प्रशा, ऑस्ट्रिया, रूस, स्वीडन और इंग्लैंड सब मिलकर नेपोलियन से लड़ाई लड़ी और लिपिजिंग का जो युद्ध है उसमें इसकी हार होती है, लिपिजिंग का युद्ध। और ये एल्ब नदी के किनारे लड़ा जाता है 18-19 अक्टूबर 1813 को, और इसमें इसकी पराजय होती है। उसके बाद क्या होता है कि इस युद्ध में जो नेपोलियन को अपने 1,20,000 सैनिकों से हाथ धोना पड़ता है, यानी कि उसका भारी नुकसान होता है। इसके बाद समस्त जो उत्तरी यूरोपीय देश होते हैं जिसमें उसने महाद्वीपीय व्यवस्था शुरू की होती है तलवार के नोक पे, वो सब त्याग देते हैं, क्योंकि अब नेपोलियन क्या है उसकी हार ही हार हो रही है, हार यूरोपीय देशों से। फिर क्या होता है, 1 मार्च 1814 को ब्रिटेन, रूस और ऑस्ट्रिया और प्रशा ये सब देश मिलकर एक शोमेंट की संधि करते हैं। शोमेंट की संधि। तो ये सोमेंट की संधि द्वारा ये निश्चित करते हैं कि अब यूरोप में शांति व्यवस्था स्थापित की जाएगी और युद्ध को तब तक जारी रखा जाएगा तब तक कि हमारा जो शत्रु है नेपोलियन है पूरी तरह समाप्त ना हो जाए। और मार्च 1814 में लाओ में इन सब के बीच में युद्ध होता है। और फिर अप्रैल 1814 में क्या होता है कि लाओ के युद्ध में napoleon bonaparte हार जाता है और अप्रैल 1814 में फाउंटेन ब्लू की संधि होती है। फाउंटेन ब्लू की संधि के अनुसार नेपोलियन मित्र राष्ट्र संधि करता है, जिसके अनुसार उसे फ्रांस के सिंहासन के जितने भी अधिकार होते हैं वो त्यागने पड़ते हैं और उसका वेतन निश्चित कर दिया जाता है। अभी अब उसको एल्बा द्वीप का शासक बनाया जाता है और उसको 20 लाख फ्रैंक, जो एक फ्रेंच मुद्रा है, 20 लाख फ्रैंक के फ्रेंच मुद्रा प्रतिवर्ष उसको अवकाश वेतन देकर और एल्बा द्वीप का शासक बनाकर वहाँ भेज दिया जाता है। एल्बा द्वीप है जो भूमध्य सागर में कोर्सिका के निकट एक मतलब इटली के टस्कनी तट पर 19 मील लंबा और 6 मील चौड़ा एक द्वीप था। मित्रों, इसको इस पे भेज दिया जाता है। इसका मतलब क्या था कि उसको पूर्णतः फ्रांस की जो राजनीति थी, यूरोप की जो राजनीति थी, उससे दूर रखना था। उसको बिल्कुल मतलब फ्रांस के जितने शासक के जितने अधिकार होते हैं वो सब उससे ले लिए गए, शासन उससे छीन लिया गया और उसे एल्बा द्वीप पर भेज दिया गया। 2 अप्रैल को फ्रांसीसी सीनेट जो होती है, फ्रांस की जो सीनेट होती है, वो भी उसे सिंहासन से पदच्युत कर देती है और वहाँ पे फ्रांस में तेलरा के नेतृत्व में एक अस्थायी सरकार का गठन होता है। तेलरा, ये क्या होता है वहाँ पे अब इसका शासन आ जाता है फ्रांस में तेलरा का। नेपोलियन के अंतिम दिन, अब देखते हैं कि नेपोलियन का अंतिम दिन है वो कैसे बीतती है। नेपोलियन से छुटकारा पाने के लिए और यूरोप की समस्याओं को सुलझाने के लिए और 1814 में क्या होता है कि ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में एक सम्मेलन होता है और इसमें तुर्की को छोड़कर और इसके सभी जो यूरोपीय देश है सबने भाग लिया होता है। फ्रांस का जो प्रतिनिधित्व है वहाँ की जिसकी अस्थायी सरकार का जो नेता होता है तेलरा, वो करता है और इसकी अध्यक्षता है वो ऑस्ट्रिया का मतलब प्रधानमंत्री मेटरनिक करता है। अब फ्रांस में क्या है कि बुर्बो वंश का शासन था napoleon bonaparte से पहले लुई 16वें का क्रांति के समय। तो अब उसके क्या होता है, उसका भाई जो होता है लुई 18वां, उसको शासक बना दिया जाता है। और फ्रांस की भौगोलिक सीमा जो नेपोलियन के शासन के बाद बदल गई थी, जब उसने मतलब ऑस्ट्रिया से युद्ध करके ऑस्ट्रिया को जीत लिया था तो उसकी भौगोलिक सीमा बदल गई थी। लेकिन अब क्या होता है कि फ्रांस की जो भौगोलिक सीमा वो ही रखी जाती है जो 1792 में थी। वियना में क्या है कि मित्र राष्ट्रों में क्या है कि कुछ असंतोष हो जाता है इस सम्मेलन में और फिर क्या होता है कि नेपोलियन को इस असंतोष का पता चल जाता है और वो एल्बा द्वीप से वापस 10 महीने बाद मतलब 1200 सैनिकों के साथ वापस पेरिस आ जाता है, फ्रांस की राजधानी। पेरिस लौटने पर फ्रांस की जनता उसका भव्य स्वागत करती है। और अब फ्रांस आने के बाद क्या होता है कि स्वागत तो करती है जनता, लेकिन अब उसका शासन है वो 100 दिन ही चलता है। तो उसकी जो ये यात्रा है अल्बा से पेरिस तक की, उसकी जो 1200 सैनिकों तक की यात्रा है, इसका मतलब इसकी तुलना जो हमारे देश के सुभाष चंद्र बोस हैं, महान जो क्रांतिकारी रहे हैं, आज़ादी के महान नेता नहीं है, वो कहते हैं कि नेपोलियन की इस यात्रा की तुलना महात्मा गांधी की दांडी यात्रा से की जा सकती है। अब ये एल्बा से पेरिस आ जाता है, लेकिन उस वो शासन जो है वो महज 100 दिन ही कर पाता है। 20 मार्च से 29 जून 1815 तक की उसका शासन रहता है। मित्र राष्ट्र क्या होते हैं, वो जो मतलब वियना के सम्मेलन में जो उनमें मतभेद होते हैं वो उनको बुला देते हैं और पुनः क्या युद्ध की तैयारी में जुट जाते हैं। इसलिए जुट जाते हैं कि ये तो अब वापस आ गया शासन करने के लिए। फिर क्या होता है, 1800 जून 1815 को जो रविवार का दिन होता है, नेपोलियन रोड में मित्र राष्ट्रों के बीच वाटरलू का युद्ध होता है। और वाटरलू का बेल्जियम में एक स्थान है वाटरलू, वहाँ पे एक युद्ध होता है। मित्र राष्ट्रों ने मतलब ड्यूक ऑफ वेलिंगटन, ये जो पहले भी स्पेन में मैंने इसका नाम बताया था, जिसने फ्रांसीसी सेना को हराया था, जिसको आर्थर वेलेजली भी कहता था, वेलेजरी भी कहा जाता था, एवं प्रशा के ब्लूखर के नेतृत्व में सेना गठित की। प्रशा का एक सेनापति था ब्लूखर और इंग्लैंड का एक सेनापति था आर्थर वेलेजली। इन दोनों के नेतृत्व में एक सेना गठित की मित्र राष्ट्रों ने। और सायं 4 बजे ब्लूखर के समय, यानी कि ब्लूखर और मतलब इसने आर्थर वेलेजली ने मिलकर और नेपोलियन को हरा दिया। अब नेपोलियन जो हार गया, फिर क्या होया, इसने 15 जुलाई 1815 को नेपोलियन ने अंग्रेज अधिकारी था एक मेटलैंड के समक्ष आत्मसमर्पण कर दिया। इसने अपनी हार मान ली। और फिर क्या होता है, इसके बाद नेपोलियन का जो 100 दिन का शासन है वो समाप्त हो जाता है। और जो ये वाटरलू की लड़ाई थी, ये नेपोलियन की आखिरी 40वीं लड़ाई थी। यानी कि मैंने आपको पहले शुरू में बताया था कि नेपोलियन ने 40 युद्ध लड़े थे, तो ये जो वाटरलू की लड़ाई थी ये 40वीं लड़ाई थी। और फिर क्या होता है, नेपोलियन को दक्षिणी अटलांटिक महासागर में एक सुनसान द्वीप होता है सेंट हेलेना। मित्रों, ये सेंट हेलेना द्वीप है जो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में पेपर में पूछा जाता है कि आखिरी वक्त में मित्र राष्ट्रों ने napoleon bonaparte को कहाँ भेज दिया था या उसे कहाँ निर्वासित कर दिया था, तो ये सेंट हेलेना द्वीप है, वहाँ पे भेज दिया जाता है। और बाकी का जो जीवन है ये वहीं व्यतीत करता है। और उसने वहाँ पे मतलब रहते हुए एक बंदी का जीवन जीते हुए उसने अपनी आत्मकथा भी लिखी, जिसको नेपोलियनिक लीजेंड भी कहा जाता है। तो इसकी आत्मकथा का नाम पूछा जाता है पेपर में, तो इसकी आत्मकथा का नाम जो बहुत इंपॉर्टेंट है नेपोलियनिक लीजेंड।
लिखता है और ये इसको क्या है, फिर इसकी मृत्यु होती है पेट के कैंसर से। उसे वहाँ रहते हुए 5 मई 1821 को यहाँ उसकी मृत्यु हो जाती है पेट के कैंसर से। और फिर उसने लिखा भी था अपने शब्दों में कि मेरी अंतिम इच्छा है कि मुझे सीन नदी के तट पर फ्रांस की जनता के बीच अत्यधिक प्रेम से दफनाया जाए, क्योंकि मैं फ्रांस की जनता से बहुत प्रेम करता हूँ। तो ये इसकी आखिरी इच्छा थी। इस तरह मित्रों हिस्ट्री में जो ये napoleon bonaparte है इसका अध्याय समाप्त होता है। तो मित्रों napoleon bonaparte की जो वीरता, साहस और उसकी जो राजनीति नीतियाँ थी और उसके युद्ध की जो नीतियाँ थी उसके बारे में हमें संपूर्ण 5 पार्टों में पढ़ा। इसके बाद हम विश्व इतिहास का अगला पार्ट पढ़ेंगे। धन्यवाद। Like, subscribe and share this channel. धन्यवाद।